हलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारी यूटियूब चैनल भी दोस्तों, हम गीता पर हाथ रख कर कसम खाते हैं कि यह भविस्यवानी शत्य होगी आपके जीवन में एक भयंकर तुफान आने वाला है अगर आज आपने यह वीडियो नहीं देखा और इस वीडियो को बीच में ही छोड़ कर चले गए तो आप एक बहुत बड़ी मुसीबत में फसने जा रहे हैं हम जो भविस्यवानी आपके जीवन के बारे में करने जा रहे हैं वो भविस्यवानी 100% शटीक होगी पत्थर की लकीर होगी आपकी रासी में जो ग्रह दसा, केश्टितियां और गोचर अभी बन रही है उसका हमने बहुत गहराई से अनुभव करने के बाद मुल्यांकन करने के बाद आपके लिए यह भविस्यवानी वाला वीडियो तैयार किया है तो आने वाले द्रू में कौन सी ऐसी घटना है कौन से ऐसे कारे हैं जो की होने वाले हैं और कौन से ऐसे कारे हैं जो आपको करनी है कुछ काम ऐसे हैं जो आपको 100% छोड़ने चाहिए दोस्तों कुछ बात बहुत जरूरी बाते हैं इन बातों को जानना बहुत आवसक है आप जाने अंजाने में कुछ न कुछ तो ऐसी गलतियां कर जाते हैं जिन से बाद में आपके जीवन में ग्रोहों की चाल का सहीलाब आप ले नहीं पाते और शत्रों के दुस्मनों के जाल में फज़ जाते हैं हम बहुत मेहनत करके आपके लिए ऐसे ज्यान वर्धक और आपके जीवन से जुड़े बेहद ही रहस्मई महत्मुन वीडियो को लेकर आते हैं आपका भी दाहित्व बनता है कि आप इस वीडियो को पूरा देखें अपने जीवन को सुधारें और जीवन में चल रही परिस्तानियों को दूर करें वीडियो में बताई गई बातों को गहराई से समझने की कोसिस करें कुछ बातें आपके जीवन की बेहदी गुप्त बातें हैं जिन्हें आपको किसी को बताना भी नहीं है वीडियो के अंत में हम आपको कुछ ऐसी बातों के बारे में भी बताएंगे जिनके बारे में आपको किसी से चर्चा नहीं करनी है शात ही शात एक बहुत ही महत्पुन उपाय भी आपको बताएंगे बस आपको वीडियो को पूरा देखना है अगर आपने वीडियो को बीच में ही छोड़ दिया तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा और आप यहां से आधा अधूरा ग्यान लेकर जाएंगे फिर आपके जीवन में किसी प्रकार का कोई बदलाव नहीं आएगा जो बातें मैं बताने वाला हूं वो बहुत महत्पुन है जो भैंकर तुफान आपके जीवन में आने वाला है उनका आपको कोई अभहास भी नहीं होगा और आप पर विपत्तियां भी आएंगी और दूसरे रास्ते चली जाएंगी बिना समयगवाए वीडियो के शुरुवात करते हैं लेकिन इससे पहले आपके एक निवेदन है कि पूरे भक्ति भाव के साथ कमेंट में जय सूर्यदेव लिखना न भूले हम भी माता से प्रात्ना करते हैं कामना करते हैं भगवान जी से कामना करते हैं कि आपके जीवन में खुसी हाली आए आपका जीवन सुन्दर हो जाए आपके जीवन में जो मुसीबत आने वाली हैं बगवान सूर्य देव उन मुसीबत को आपके जीवन से निकाल कर बाहर कर दें साथ ही साथ अभी चैनल पर पहली बार आये हो तो चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिलकुल न भूलें हमारे परिवार से जुड़ जाएं हमारा वनूबल बढ़ेगा हमें बहुत ही अच्छा लगेगा दोस्तों आपके जीवन में अभी जो चल रहा है वो बहुत ही खिश्चतान भारा आपको छोटी छोटी सफलताएं प्राप्त हो रही हैं लेकिन जीवन में अभी भी सांती और सुकून का एहसास आपको नहीं हो पाया है और कुछ लोग भी ऐसे भी हैं आपके आसपास हैं जो आपको हमेशा तंग करते हैं प्रेसान करते रहते हैं आप में एक बहुत बड़ी कमी यवी है कि आप किसी को ना नहीं कर पाते हैं और इस बात का फाइदा लोग उठाते है मैं जो बता रहा हूँ उसे ध्यान से सुनिए और अपने जीवन में देखने का परियास कीजिए आप अंशाहे आप बिना मन के भी उन लोगों की मदद करते हैं फिर आपके मन में बुरा लगता हैं लेकिन आप बाहर कुछ नहीं कर पाते हैं इस वज़े से आपको खिन्नस होती हैं और बुरा भी लगता हैं आपके जीवन में ग्रोहों के इज़्दियां अब कुछ ऐसी बनती जा रही हैं कि आने वाला समय आपके लिए दो अर्थों वाला होगा यानि कि कहीं तो आपको सफलता फ्राप्त होगी आपको अच्छा लगेगा लेकिन अचानक ही आपको एक ऐसी चोट लगेगी ऐसा खास होगा कि आपका मन फिर से दुखी हो जाएगा और आपका समलना मुश्किल हो जाएगा अब इसे इस्वर का विधान कह सकते हैं या फिर आपका भागे कह सकते हैं कि आपकी रासी एक लोती ऐसी रासी है जिसे जीवर में संगर्ष बहुत अधिक देखने पड़ते हैं परिक्छाएं बहुत अधिक देनी पड़ती हैं इसवर आपको देती तो सब कुछ है लेकिन बदले में आपसे मेहनत भी बहुत करवाते हैं आपके संगर्ज बहुत अधिक होते हैं लेकिन एक पाद तो निश्जित है कि आप जीवन में भले ही कितनी ही कठिनाईयों का शामना क्यों न करें भले ही आपके जीवन में कितना भ आप लोगों को दूसरे लोगों के लिए एक परमान है कि कैसे जीवन की कठिन परस्थितियों को सहा जाए और बिना किसी सिकायत के बिना रोए बिना जीवन में परिसान हुए जीवन में किस प्रकार आगे बढ़ा जाता है संगर्स कैसा भी हो रहा हो यह आप दूसरों को भल बिवाती सीख देते हैं लेकिन यह जो समय आपके जीवन में चल रहा है इसमें बैपारियों खेलिए थोड़ी से परिसानी खड़ी हो सकती हैं या दोस्तों का बैपार में कुछ ऐसी अरचने आएंगी कुछ रुपय पैसो का ऐसा लेन देन होगा जो आगे चल कर बहुत परि बात यह है कि आपका रुज्भान भी गलत कारों के तरफ होने लगेगा जहां दोस्तों आपके मानसिक्ता परिवर्तित होदने लगी आपकी संगती में कुछ ऐसे लोग आएंगे जो आपको गलत कारों के तरफ प्रेत करने की कोशिस करेंगे सावधानी बरतनी आपके बहुत अधिक कटनाई भी होगी, एक ऐसे इंसान हैं, आपके आसपास आप से कुछ ऐसी बात कही, या कुछ ऐसी घटना हुई, जो आपके दिल को भी बहुत छू लेती हैं, आपकी भावनाओं को बहुत चोट पहुंचेगी, आपका मन दुखी हो सकता है, ऐसी घटना की होन की वज़ा से आप थोड़े दुखी रहेंगे, मित्रों मैं आपको बताना चाहूंगा, कि इस इंसान से इस तरह की बातों से उमीद नहीं थी, लेकिन फिर भी यबाते होंगी, इस वज़ा से आपका मन खराब रहेगा, अब आपकी जो काम हैं, जिने आप चाहते हैं, वो तेजी से हो जाएं, लेकिन होगी नहीं, लेकिन उनमें रुकावटें पहुत आएंगी, आपको बहुत यात्रा करनी होंगी, बहुत अधिक मेहनत करने होंगे, तब आपको छोटी मोटी शफलताएं पराप्त होंगी, एक और बड़ी बात होगी, कि आपका सत्रुपक्च अच्छानक से बहुत अधिक सक्रिय हो जाएगा, और आपके विरुद्य कारी करना सुरू कर देगा, आपको सतर को होनी की आवश्य कता है, आप जानते हैं कि आपका विरोध कौन कर रहा है, आपका विरोधी कौन है, कौन आपका भला चाहता है, और कौन आपका बुरा, ब आपको यही भावनाएं आपके कमजोरी होती हैं। लोग जब भी आपके उपर घात करते हैं तो आप हमेशा अपना बनकर ही घात करते हैं। और दुख की बात तो यह है कि आप पर जो आज आती हैं आपको इतना अधिक शोट पहुंचता है। इतना अधिक घायल नहीं होता है जितना की अपनों के द्वारा आपको सताया जाता है। अपनों के द्वारा आपको कश्ट देता जाता है। ऐसे में आपके लिए तकलीफ देबात यह होती हैं कि आप किसी का भी बुरा नहीं चाहते हैं। कोई आपके साथ कितना ही बुरा क्यों न कर जाए लेकिन आपके मन में उसके लिए किसी भी प्रकार का बैर नहीं होता है फिर भी लोग आपके मन को शमजते नहीं हैं आपके कानों तक किसी अपने ही कुछ ऐसे होते हैं जो आपके विश्वास पात्र होते हैं दोस्तों हम आपको बता दें कि आप एक ऐसे इंसान है जिनकी जान अपनों में ही अटकी होती है आप अपनों के चेहरे पर हमेशा खुसी देखना चाते हैं अपने एक्छाओं को मारते हैं अपने खर्चों को रोग देते हैं लेकिन आप अपने खर्चों को पूरा करते हैं पूरा जोर लगाते हैं, यह आपके दिल की और और आपके अच्छे करमों की अच्छाई ही हैं, जिसकी वज़ा से अपने अपने रिष्टों को शंजो कर रखा है, बांध कर रखा है, आप अपने खर्चों को नियंत्रित रखने की कोशिश करें, आने वाला समय कुछ ऐसा है कि फिजूल खर्ची होंगी, दोस्तों कुछ ऐसे भी कार्यों फर आपका पैसा खर्च होगा, कि आपको खर्च करने के बाद थोड़ा पस्तावा होगा, आपका वज़ट भी थोड़ा गडबड़ा सकता है, दोस्त सोच समझ कर खर्च करें, और रुपय के लेंदेन को लेक थोड़ी भी सतरकता वरतें, शावधानी रखें, बिना शोचे समझें, किसी को भी किसी प्रकार का लेंदेन न करें, रुपय पैसे को लेकर न करें, अन्यथा आपका पैसा अटक सकता है, पैसा आपका रुख सकता है, आपकी मानसिक प्रसानी थोड़ी सी बढ़ेगी, पर आने वाले दिनों में आपके अंदर धार्मिक रुजहान बढ़नेगी, जो इस्वर के प्रती आपके आस्ता को बढ़ाएगी, आपका मन पूजा पाट में लगेगा, आप इस्वर का नाम ले, मंत्रों का जाप करें, और हो सके तो मंदर भी अवस्य जाएं, यह बहुत अश् एक और बात पताना चाहते हैं, कि आप एक मात्र ऐसे इंसान हैं, यह आपकी रासी चकर की एक मात्र ऐसी रासी है, जो भगवान को बहुत अधिक प्रिय होती हैं, ऐसा इसलिए होता है, कि आप लोगों का दिल कांच की तरह साप होता है, आपके मन में किसी केरिए कोई पैर नहीं होता है तो ऐसे में इस संसार के लोग भले ही आपको न समझें भले ही इस संसार के लोग आपको गाली दें आपको पूरा बोलें फरन्तु आपको अपने जीवन में आप भगवान के सबसे ज़्यादा प्रिय होते हैं अब ऐसे में आपकी आस्ता भगवान के उपर से हिल जाती है धुल जाती है तो आपके जीवन में कठिनाईया पढ़ जाती है परिसानिया पढ़ जाती है और यदि आपके मन में इस्वर के प्रती दृड़ विश्वास बढ़ जाता है यानि आप पूजा पाट में अधिक ध्यान देने लगते हैं इस्वर को बहुत अधिक ध्यान से मनाते हैं साधना करने की कुशिश करने लगते हैं तो आपका जीवन सरल होने लगता है कहने का मतलव यह है कि आपके जीवन में सफलता का मार्ग शांती का मार्ग इस्वर की रह पर चलकर ही प्राप्ट होगा अध्यात्मिक होकर ही आप सफल हो सकते हैं और सांती पूर्ण जी सकते हैं अब इस बात को साबित करने के लिए आपको एक चोटा सा उपाए करके देखें आप इस्वर को ऐसा मान कर चलिए कि आप वह आपके बहुत ही नजदी की रिष्टेदार हैं आप उन्हें कुछ भी मान सकते हैं अपने मित्र, सखा, गुरू या फिर अपने परम पिता यानि कि इस प्रमान्ड के पिता जो आपके भी पिता हैं और सभी के पिता हैं किसी भी सकती के रूप में आप उन्हें माने लेकिर उन्हें उनसे ऐसा मानने की वज़ा यह है कि उन्हें उनसे आपका भावनात्मक लगाव हो जाए और आपका जब भावनात्मक लगाव हो जाए तो आपको जब भी दुख हो, तकलीफ हो बस भगवान के मंदिर से ले जाएं और ऐसा उनसे आप चर्चा करें कि आप किसी अपने बहुती सुबुचिंतक से चर्चा कर रहे हूं जैसे आप अपनी मां से सुक और दुख की हर बात बताते हैं उसी तरह भगवान जी से भी अपनी हर शुक और दुख की बातों को बताएं उनसे कहें कि अब सब कुछ आपके ही हाँत में हैं हम कुछ नहीं जानते आप ही देखें जो भी होगा अच्छा या बुरा आप ही जानें बस आप ऐसा करके देखिए हम आपको गैरंटी देते हैं भगवान आपको इतना प्रेम करते हैं कि आपके साथ कुछ भी अहित नहीं हो सकता इस बात की हम गैरंटी देते हैं दोस्तों हम पहले ही आपको कह चुके हैं कि आपकी रासी भगवान को बहुत अधिक प्रिय होती है क्योंकि आप सच्चाई के साधन होते हैं आप जूट का साथ नहीं देते आप सत्य की रहा पर चलते हैं चाहे अभी कितना ही कटिन शमय क्यों नहो क्योंकि यह मिर्त्यू लोग हैं यहाँ पर जीवन जीने के लिए कभी कबार कुछ ऐसे कारे करने पर जाते हैं जिनको हमारा मन गवाही नहीं देता है हमारी आत्मा कबूल नहीं करती है कई बार दबाव होते हैं जिनके रहते ऐसे कारे करने परते हैं जब कभी आपके हाथों को ऐसा कारे हो जाता है तो आपके मन में भयंकर गिलानी भर जाती है आपका आत्मा चोटित हो जाता है कचोटता है और आपका मन इशकाम को दोबारा करने से रोकता है फिर आप कुछ न कुछ ऐसा कारे अवस्य करते हैं जिससे कि आप उस गलती का प्राशित अवस्य कर जाते हैं कुछ आप दान धर्म करते हैं, इस्वर की तरफ आपका रुजहान बहुत अच्छा होता है, कुछ न कुछ आप ऐसा करते हैं, जिसके वज़ा से आपकी जो अंदर का भावना है, वह परिपूर्ण हो जाती है, शान तो हो जाता है, यही तो आपकी अच्छाई है, और यही त आपकी सब से बड़ सक्ति हैं, दोस्तों अब आने वाले जिनो में आपके जीवन में बहुत बड़े परिवर्तन का योग दिख रहा है, बहुत सारे लाब की प्रावती होंगी, कारेश्यत्र में भी परिवर्तन होगा, दोस्तों आपके जीवन में शब परिसानी का समधान बस इतना ही है कि भगवान के प्रती आप आसरित हो जाएं दोस्तों प्रभू आपके जीवन की सभी मनो कामनाओं को पूर्ण करें इसी के साथ साथ आज के इस वीडियो को बिराम देते हैं यदि कोई प्रस्न है आपके मन में तो कमेंट करके पूछें हम आपके प्रस्नों के जबाब देने के पूरी कोसिस करेंगे कमेंट में पूरे भक्ती भाव के साथ जय सूर्यदेव लिखना न भूलें जदी हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आवस्थ से दबा लें मिलते हैं अगले ग्यान वर्दक वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद